Hello guys, welcome back to channel I tech world AKTU. आज की वीडियो अपने OOPs with Java का लेक्चर नंबर 34 कंटिन्यू करेंगे हम। यूनिट नंबर 5 का लेक्चर है ये। अभी तक हमने यूनिट नंबर 5 में Spring core basics, dependency injection के concept and Spring inversion of control पढ़ लिया है। अब हम AOP से स्टार्ट करेंगे। सो, जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है AOP. AOP की फुल फॉर्म क्या है? Aspect oriented programming. अभी तक हमने इस सब्जेक्ट में OOPs के बारे में पढ़ा है। अब AOP क्या है? AOP भी एक तरह से OOPs की तरह ही एक कॉन्सेप्ट है, बट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट हमारा OOPs है, राइट? क्योंकि OOPs के ऊपर हमारी पूरा ये जो सब्जेक्ट है वो OOPs के ऊपर डिपेंडेंट है। बट AOP क्या है? AOP भी एक ऐसा एस्पेक्ट है, नाम भी इसका आप समझ सकते हो, एस्पेक्ट से आप समझ लो। सो uh, so इसकी टेक्निकल डेफिनेशन पढ़ लेते हैं एक बार। Aspect oriented programming as the name suggest uses aspects in programming. इस ये OOPs की तरह, जब OOPs जो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड इन क्लास और ऑब्जेक्ट्स को यूज करता था, ये क्या यूज करता है? ये एस्पेक्ट्स को यूज करता है। अब एस्पेक्ट्स क्या होता है मैं आपको बता दूं, किसी भी प्रोग्राम्स को मॉड्यूल्स में कन्वर्ट करना, उसको हम एस्पेक्ट्स बोलते हैं, ठीक है। So it can be defined as a breaking of code into different module. Similar जो बात मैंने आपको बताई वही डेफिनेशन में लिखी हुई है। इसको हम डिफाइन कर सकते हैं, किसी भी कोड को डिफरेंट कोड के मॉड्यूल्स में ब्रेक करना क्या होता है, मॉड्यूलराइजेशन बोलते हैं इसको, और इसी चीज को हम बोलते हैं एस्पेक्ट भी बोलते हैं, ठीक है। Where the aspect is the key unit of modularity. जो हमने अपने कोड को ब्रेक करा मॉड्यूल्स में, जिसको मॉड्यूलराइजेशन बोलते हैं, इस पूरे एस्पेक्ट्स को, इस पूरी मॉड्यूलरिटी की यूनिट को हम क्या बोलते हैं, एस्पेक्ट, ठीक है। एस्पेक्ट क्या करता है? एस्पेक्ट इनेबल कर देता है किसको? क्रॉस कटिंग कंसर्न को। काफी इंपॉर्टेंट टर्म है cross cutting concern. Cross cutting concern आगे भी आएगा इसी टॉपिक में, तो मैं आपको बता दूं क्रॉस कटिंग कंसर्न ऐसे कंसर्न होते हैं जैसे कि transaction logging not central to business logic, जो हमें टेक्निकल टेक्निकल सिचुएशंस आती हैं ट्रांजैक्शंस में, लॉगिंग में इश्यूज जो आते हैं उनको हम क्रॉस कटिंग कंसर्न बोलते हैं। आप समझ सकते हो कंसर्न से इसका मतलब है इश्यूज आना, ठीक है। So it does so by adding additional behaviour that is adverse to the existing code. कभी भी ये क्रॉस कटिंग कंसर्न आएंगे तो इसको हम कुछ एग्जिस्टिंग कोड में एडिशनल बिहेवियर को ऐड कर करके हटा सकते हैं। अब इसका एग्जांपल क्या है, सिक्योरिटी का एग्जांपल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे फोन में एक गूगल पे यूपीआई का ऐप है, जी पे ऐप है, ठीक है, उसमें कोई भी कंसर्न आ रहा है, प्रॉब्लम आ रही है, तो वो क्या आएगी हमारी सिक्योरिटी, रिलायबिलिटी, इन सब चीज पे एक थेफ्ट आ जाएगा, राइट।
So dominant framework in AOP. AOP में कुछ डोमिनेंट फ्रेमवर्क्स होते हैं, उनकी बात कर लेते हैं। एज सच इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, बट टू मार्क्स में कई बार आ जाता है, तो इसलिए इसके आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए। अगर स्टिल ये सेवन मार्क्स में आ गया तो आपको इसके डोमिनेंट फ्रेमवर्क लिखने पड़ेंगे, ठीक है। So AOP includes programming methods and frameworks on which modularization of code is supported and implemented. तो ये भी कुछ फ्रेमवर्क को सपोर्ट करता है जिसकी मदद से हम मॉड्यूलाइजेशन, किसी कोड के मॉड्यूलाइजेशन को सपोर्ट और इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इसके तीन डोमिनेंट फ्रेमवर्क होते हैं। पहला है आपका एस्पेक्ट जे, दूसरा है जे बॉस, तीसरा है स्प्रिंग, ठीक है। अब ये बात याद रखना, AOP अगर सेवन मार्क्स में आएगा तो ये वाला डायग्राम आपको इंपॉर्टेंटली बनाना ही पड़ेगा, इसके मार्क्स आपको बनाओगे तो और अच्छे मिलेंगे। इसमें कुछ नहीं है, बस AOP लिखना है, फिर उसके फ्रेमवर्क्स बताने और तीनों फ्रेमवर्क्स का एक एक करके नाम बता देना, ठीक है। अब हम इन फ्रेमवर्क्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेमवर्क्स भी कुछ नहीं है, काफी आसान है, बस आपको मेनली इनके नाम याद रखने हैं, एस्पेक्ट जे, जे बॉस, स्प्रिंग। तो पहले बात करते हैं हम एस्पेक्ट जे की। तो एस्पेक्ट जे क्या है, ये एक एक्सटेंशन है किसका, जावा प्रोग्रामिंग का, जो क्रिएट करा गया था किसके द्वारा, P R P A R C, ये एक रिसर्च सेंटर है, इसके द्वारा क्रिएट करा गया था। ये भी सिमिलरली जावा की तरह ही सिंटेक्स यूज करता है, सिमिलरली जावा की तरह ही इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट आईडीज को यूज करता है। किसके लिए, जो भी क्रॉस कटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं उनको डिस्प्ले करने के लिए, ठीक है। इसका भी खुद का कंपाइलर और वीवर होता है। वीवर इसमें एक न्यू टर्म है, अभी तक हमने OOPs में वीवर नहीं पढ़ा है एंड AOP में हमने वीवर पढ़ा, तो ये एक नया टर्म है। ये क्या करता है, ये भी कंपाइलर की तरह कुछ कुछ इसका काम होता है, ज्यादा आपको इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये तो हो गया एस्पेक्ट जे। अब दूसरा इसका डोमिनेंट फ्रेमवर्क क्या होता है, जे बॉस। जे बॉस क्या है, ये एक open source Java application server है जो डेवलप किया गया था किसके द्वारा, जे बॉस के द्वारा करा गया था। और ये कहीं ना कहीं घूम फिर के सिर्फ किसका डेवलपमेंट करता है, जावा के ही ऊपर डिपेंड होता है, क्योंकि AOP भी हम जावा पर ही ऑलमोस्ट यूज करते हैं, ठीक। अब बात करते हैं थर्ड की, AOP. अब हम AOP हम पढ़ क्यों रहे थे, क्यों पढ़ रहे थे, ताकि हम थर्ड जो फ्रेमवर्क है स्प्रिंग उसके बारे में जान सकें। और स्प्रिंग जो हमारा मेन टॉपिक है वो भी स्प्रिंग ही है, राइट। तो इसलिए हमें कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम इसको थर्ड जो इसका फ्रेमवर्क है वो स्प्रिंग के ऊपर डिपेंड है। और स्प्रिंग क्या होता है, स्प्रिंग हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, एक एक्सएमएल एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, ये आपको पता होगा एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज है इसकी डेफिनेशन, फुल फॉर्म, ठीक। So it uses XML based configuration for implementing AOP. Spring AOP को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक्सएमएल को यूज करता है। ये कुछ एनोटेशंस यूज करता है। एनोटेशंस कौन सी यूज करता है वो हम भी आगे, अभी आगे पढ़ेंगे। सो, जिससे कि हम अपनी लाइब्रेरीज को इंटरप्रेट कर सकें एस्पेक्ट जे की मदद से, किसके लिए, कोड को पार्स और कोड को मैच करने के लिए, ठीक है। Currently Aspect J library with Spring framework are dominant in the market. अगर अभी करंट सिनेरियो बात करें तो एस्पेक्ट जे फ्रेमवर्क किसका, AOP का, लाइब्रेरीज विद स्प्रिंग फ्रेमवर्क, ये मार्केट में काफी चल रहा है, ठीक है। अभी जो ऐप डेवलपमेंट हो रहे हैं हर तरीके से हो रहे हैं, बट ये भी एक डोमिनेंट है, मतलब इसका भी अच्छा खासा एक परसेंटेज है मार्केट में, ठीक है। अब बात करते हैं AOP काम कैसे करता है। कई बार कुछ लोगों को लगता है कि खाली एक मेथड को इन्वोक कर देने से ऑटोमेटिकली क्रॉस कटिंग कंसर्न है वो इन्वोक होकर के स्टार्ट हो जाते हैं, AOP काम करने लग जाती है, बट ऐसा कुछ नहीं है। खाली एक मेथड को इन्वोक करने से AOP नहीं चलती। AOP मतलब स्प्रिंग बेसिकली यूज करता है प्रॉक्सी मेथड को, ये याद रखना इंपॉर्टेंट टर्म है। Spring uses proxy based mechanism. ये करता क्या है, it create a proxy object which will wrap around the original object and will take up the advice which is relevant to the method call. अब अगर आपको ये चीज समझ में नहीं आई तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ, इतना ऐसा सच इंपॉर्टेंट है नहीं ये टॉपिक, बट स्टिल मैं आपको बताता हूँ। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में क्या करते थे हम, क्लास एंड ऑब्जेक्ट्स को यूज करते थे, राइट। बट यहाँ हम AOP में क्या करते हैं, AOP में हम प्रॉक्सी बेस्ड मैकेनिज्म को यूज करते हैं, जिससे क्या होता है जो हमारा ओरिजिनल ऑब्जेक्ट होता है एक तरह से वो रैप, रैप अप हो जाता है, राइट, जिससे कि उसको कोई, अ, ऑथेंटिकेशन करने में कोई भी दिक्कत ना हो एक्सेस करने में, राइट। अब हम मूव करते हैं अपने, अ, नेक्स्ट टॉपिक। उससे पहले इसमें एक टर्म और है उसको हम देख लेते हैं, वो है क्रॉस कटिंग कंसर्न। मैंने आपको बताया था cross cutting concern important term है, अभी हम इसके बारे में पढ़ेंगे भी, बट मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि ऐसा कंसर्न है जो किसी पूरे एप्लीकेशंस को अफेक्ट करता है, ठीक है। And should be centralise in one location in code, in code as possible, such as transaction management, authentication, logging, security. जो मैंने आपको यूपीआई वाला एग्जांपल दिया वो भी एक क्रॉस कटिंग कंसर्न का ही एग्जांपल है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, कई मतलब फोन पे का एक मॉड एपिक आ रहा है, मॉड एपिक मतलब मॉडिफाइड एपिक वर्जन आ रहा है, जिससे क्या है आप क्यूआर कोड स्कैन भी करते हो, आपका पेमेंट भी होता है, बट दूसरे के यूपीआई में जाता नहीं। ये क्या है, क्रॉस कटिंग कंसर्न है, ठीक है। तो क्रॉस कटिंग कंसर्न एक ऐसा कंसर्न है जो पूरे एप्लीकेशन को अफेक्ट करता है, जिससे कि हमें कोड को सेंट्रलाइज करना चाहिए एक लोकेशन पर, जिससे कि हमारे transaction management, logging, authentication, security problem issues ना आए, ठीक है। तो AOP जब आएगा आपको ये वाला डायग्राम बनाना, 7 मार्क्स में आएगा तब बनाना है, ठीक है। तो AOP के कई सारे डिफरेंट पॉइंट होते हैं, क्रॉस कटिंग कंसर्न्स होते हैं, ज्वाइन पॉइंट्स कंसर्न होते हैं। ज्वाइन पॉइंट्स मतलब दो चीजों को ज्वाइन करना, वीविंग, वीविंग एक कंपाइलर की तरह काम करता है, पॉइंट कट्स एंड एडवाइस, ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट टर्म है। तो दो इंपॉर्टेंट टर्म है, एक बार इसको हम पढ़ लेते हैं। एस्पेक्ट, एस्पेक्ट हमें पता है, the class which implements the JE Java Enterprise Edition application cross-cutting concerns such as transaction loggers is known as the aspect. It can be normal class configured through XML configuration or through regular class annotated with the at the rate aspect. ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
AOP में एस्पेक्ट का एनोटेशन है at the rate aspect. Second हमारी कॉमन टर्म है वीविंग। वीविंग क्या है? वीविंग एक तरह से प्रोसेस है किसका? एस्पेक्ट और एडवाइस ऑब्जेक्ट को लिंक करने का। मतलब हमारे पास कोई एस्पेक्ट है, दूसरा कोई ऑब्जेक्ट है, उनको लिंक करना, जैसे कंपाइलर की तरह एक तरह से काम करता है ये भी। So it can be done at load time, compile time और रन टाइम। जैसे कंपाइलर काम करता है किस रन टाइम पर, कंपाइल टाइम पर, सिमिलरली एस्पेक्ट और एडवाइस ऑब्जेक्ट को लिंक करने का काम वीविंग करता है। वीविंग एक टर्म है and Spring AOP does weaving at run time. Spring का जो AOP है, स्प्रिंग AOP weaving run time पर करता है, ठीक है। तो होपफुली आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा। एज सच इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है ये, स्टिल अगर आता है तो आपको अच्छे से करके आना। अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट एंड इंपॉर्टेंट टॉपिक, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सेवन मार्क्स में हंड्रेड वन परसेंट आएगा, बीन स्कोप। बीन स्कोप, ठीक है। तो बीन स्कोप में बीन क्या होता है सबसे पहले ये समझ लेते हैं। स्प्रिंग में the object that form the backbone of your application at that are managed by the Spring IOC container are called beans, ठीक है। तो इस डेफिनेशन से क्लियर हो रहा है, स्प्रिंग में जो ऑब्जेक्ट आपके एप्लीकेशंस की बैकबोन को फॉर्म करता है, यानी मेन फंक्शनलिटी को डिफाइन करता है, और स्प्रिंग आईओसी यानी स्प्रिंग आईओसी कंटेनर अभी हमने पढ़े थे इन्वर्जन ऑफ कंट्रोल में, ये जो कंटेनर है ये आपका स्प्रिंग आईओसी कंटेनर है, इसके द्वारा मैनेज होता है, उसको हम बोलते हैं बीन, ठीक है। तो बीन क्या है? बीन एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो इनिशियलाइज होता है, असेंबल होता है, अदरवाइज मैनेज होता है किसके द्वारा? स्प्रिंग आईओसी कंटेनर के द्वारा। और ये क्या है? आपकी एप्लीकेशंस का बैकबोन है, मेजर पार्ट है, मेजर फंक्शनलिटी को डिफाइन करता है। तो बीन काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डेफिनेशन आपको एकदम क्रैम हो जानी चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर हमें बीन स्कोप समझना है तो बीन क्या होता है वो हमें पता होना चाहिए। बीन हम समझ चुके हैं क्या होता है, अब बात करते हैं बीन स्कोप की। स्कोप का मतलब होता है लाइफ साइकिल, ठीक है। हम जैसे प्लांट की लाइफ साइकिल को डिस्कस करते हैं कि पहले वो सीड था, फिर वो जर्मिनेट हुआ, फिर वो प्लांट चाइल्ड बना, फिर वो प्लांट बना। तो ये क्या है, एक तरह से बीन स्कोप क्या है, बीन की एक लाइफ साइकिल है, ठीक है। बीन स्कोप की आप डेफिनेशन भी देख सकते हो। Bean scope refers to the life cycle of a bean, यानी किसी बीन की लाइफ साइकिल। बीन क्या होता है, इसकी भी एक लाइफ साइकिल होती है। पहले ये एक तरह से क्रिएट होता है, यानी इनिशियलाइज होता है, फिर इंस्टेंटिएटेड होता है, फिर असेंबल्ड होता है, उसको हम बोलते हैं बीन की लाइफ साइकिल, ठीक है। That means when the object of bean will be instantiated, how long does that object live, यानी कि, अ, बीन जो है कब इंस्टेंटिएटेड हुआ, यानी कब उसने जन्म लिया, बर्थ हुआ, यानी कब हमने उसको क्रिएट किया। How does that object live, कब तक वो हमारा बीन का ऑब्जेक्ट चला, And how many object will be created for that bean throughout, और उस ऑब्जेक्ट के लिए यानी उस बीन के लिए कितने ऑब्जेक्ट क्रिएट हुए उसको हम बोलते हैं bean scope. Basically it controls the instance creation of the bean and it is managed by the Spring container. Bean scope क्या है? एक लाइफ साइकिल है, लाइफ साइकिल है बीन की। ये उस बीन के इंस्टांस क्रिएशन को कंट्रोल करता है और उसकी मैनेज करता है लाइफ साइकिल को, किसके द्वारा? स्प्रिंग आईओसी कंटेनर के द्वारा, ठीक है। अब बात करते हैं इसके स्कोप की, यानी मतलब बीन, बीन स्कोप में क्या-क्या होता है। सबसे पहले सिंगलटन, उसके बाद प्रोटोटाइप, उसके बाद रिक्वेस्ट, उसके बाद सेशन, उसके बाद ग्लोबल सेशन। ये इसके पांच total bean scope life cycle होती हैं। इनको आपको अच्छे से क्रैम करना पड़ेगा, लर्न करना पड़ेगा। आप फिगर में भी देख सकते हो Bean Scopes में session, singleton, prototype, request, global session, ठीक है। अब ये क्या होता है हम इनको डिस्कस कर लेते हैं। सो, सबसे पहले बात करते हैं सिंगलटन की। सिंगलटन मतलब नाम से ही समझ में आ रहा है, कोई भी सिंगल चीज, ठीक है। जब हम एक इंस्टांस को क्रिएट करते हैं, अब इंस्टांस आप ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, बट स्टिल इंस्टांस समझ में नहीं आ रहा हो, तो एक इंस्टांस जब क्रिएट हो जाता है ऑटोमेटिकली जब हम किसी बीन को इनिशियलाइज करते हैं, ठीक है। समझ गए इंस्टांस क्या होता है? ये एक ऐसा इंस्टांस होता है जब सिंगल हैंडेडली क्रिएट होता है। कब? जब हम किसी बीन को डिक्लेयर या इनिशियलाइज कर देते हैं, ठीक है। तो सिंगलटन में क्या होता है, only one instance will be created for a single bean definition per Spring IOC container and the same object will be share for the each request and made for the bean. इसमें क्या एक सिंगल बीन क्रिएट हुआ, उसका ये जैसे आपका बीन हमने यहाँ इनिशियलाइज कर दिया, बीन को क्रिएट कर दिया। अब बीन के बाद एक सिंगलटन ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया, सिंगलटन ऑब्जेक्ट या इंस्टांस बोल लो इसको, ठीक है। अब जब जब इसका काम होगा, जब जब इस पर कोई रिक्वेस्ट आएगी तो ये सिंगल हैंडेडली उसको रिक्वेस्ट को फुलफिल करेगा, ठीक है। अब बात करते हैं प्रोटोटाइप की। सिंगलटन आपको होपफुली समझ में आ गया होगा। अब प्रोटोटाइप क्या है? A new instance will be created for a single bean definition every time a request is made for that bean. तो यहाँ पर डेफिनेशन से क्लियरली समझ में आ रहा है। एक बार हमारी बीन क्रिएट हुई, सिंगलटन में क्या है कि एक बीन ने एक इंस्टांस बना दिया। अब जब जब रिक्वेस्ट आ रही है एक ही इंस्टांस उसकी रिक्वेस्ट को फुलफिल, फुलफिल कर रहा है। बट प्रोटोटाइप में क्या होता है, जब जब रिक्वेस्ट आ रही है तब तब उसकी रिक्वेस्ट को फुलफिल करने के लिए I one create हो रहा है, आई टू क्रिएट हो रहा है, I three, ये क्या है, request I, I one create हुआ, request I, I two, request I, I three, ये क्या है, ये क्या प्रोटोटाइप क्रिएट हो रहा है। प्रोटोटाइप मतलब जितनी बार रिक्वेस्ट आ रही है उतनी बार उसका इंस्टांस क्रिएट हो रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं थर्ड जो है रिक्वेस्ट की।
सो रिक्वेस्ट में a new instance will be created over for a single bean definition every time an HTTP request is made for that bean, but only valid in the context of web aware Spring application context. तो ये भी सिमिलरली प्रोटोटाइप की तरह, बट ये रिक्वेस्ट का HTTP request आएगी, यानी on the web browser hyper text transfer protocol के द्वारा वेब पर आएगी। तो वेब अवेयर स्प्रिंग एप्लीकेशंस होंगे उनके लिए रिक्वेस्ट काम करता है, ठीक है। फोर्थ है अब सेशन। सेशन क्या है? Scopes a single bean definition to the life cycle of a HTTP session. जब तक हमारा वो HTTP session web के द्वारा आया, जब तक उसकी लाइफ साइकिल रहेगी तब तक इसकी भी लाइफ साइकिल रहेगी। कई बार आप करते हो, जैसे गवर्नमेंट वेबसाइट्स पर आप किसी का फॉर्म वगैरह फिल करते हो या वोटर कार्ड वगैरह बनाते हो, तो उसमें आप यूजर नेम और अपनी पासवर्ड के द्वारा लॉग इन करते हो, बट आप देखते हो दस मिनट बाद पंद्रह मिनट बाद वो सेशन लॉग आउट हो जाता है, फिर आपको दोबारा सेशन लॉग इन करना पड़ता है। वो क्यों? क्योंकि सेशन की लाइफ साइकिल होती है कितनी, दस मिनट, और सेशन की लाइफ साइकिल खत्म हो गई तो बीन को दूसरी सेशन की लाइफ साइकिल क्रिएट करनी पड़ेगी, ठीक है। अब फिफ्थ कौन सा स्कोप है? फिफ्थ है ग्लोबल सेशन। तो scope a single bean definition to the life cycle of a global HTTP session. It is also valid in the context of web aware Spring application context, ठीक है। तो आपको ग्लोबल सेशन भी क्लियर हुआ होगा। अब यहाँ से आपको सारे सेशन समझ में आ गए, बट अभी इनको ये तो टू मार्क्स में आएगा, तब आपको इतना लिखना पड़ेगा बीन क्या होता है, बीन स्कोप क्या होता है और इनके सेशंस क्या होते हैं, फिर डिफरेंट लाइफ साइकिल भी। अगर आपके पास ऐसा क्वेश्चन आए बीन की लाइफ साइकिल बताओ, तो भी आपको उसमें यही पॉइंट्स लिखने हैं, ठीक है। तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, इसमें क्या लिखना है क्या नहीं लिखना, इसमें क्या पॉइंट्स लिखने हैं, singleton, prototype, request, session, global session, ठीक है। अब ये जो हमने चीज पढ़ी ये डिटेल में हमने डिस्कस करी है, अगर आप चाहो तो इनको पढ़ सकते हो। सिंग, ठीक, सिंगलटन स्कोप, प्रोटोटाइप स्कोप, इसमें इनके प्रोग्रामेटिकली जो भी मेथड यूज करे जाते हैं वो लिखे गए हैं, जैसे कि प्रोटोटाइप में गेट बीन मेथड यूज करा जाता है, ठीक है। सिमिलरली रिक्वेस्ट सेशन इनके बारे में भी लिखा गया। अगर आप चाहो तो इनको डिटेल में पढ़ सकते हो। सेवन मार्क्स में आएँगे तो आपको क्लियरली करने पड़ेंगे, बट अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया इसमें अभी तक, तो आप ये एक चार्ट है, डायग्राम है, टेबल है, इसको क्रिएट कर सकते हो। ये टेबल तो आपको क्रिएट करनी ही करनी है और ये डिटेल में है, इनको भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो इनको आप एक बार do it and at yours करोगे, एक बार खुद से पढ़ के देखोगे तब आपको चीजें और समझ में आ जाएँगी। एक बार मैं टेबल पढ़ देता हूँ, क्योंकि अगर आपको डिटेल में समझ में नहीं आया तो टेबल से आपको चीजें और क्लियर हो जाएँगी। तो पहला स्कोप है हमारा सिंगलेटन। इसमें क्या है, सिंगलेटन माने डिफॉल्ट, इसमें खाली एक इंस्टांस क्रिएट होता है। दूसरा है हमारा प्रोटोटाइप, इसमें क्या है, creates any number of instance from a single bean configuration. Third है रिक्वेस्ट, इसमें क्या है, scope of the bean instance will be limited to the request life cycle. Session क्या है, इसमें सेशन के लिए लिमिटेड रहेगा, ग्लोबल सेशन सेशन की तरह, पर ये ग्लोबल लेवल पर लिमिटेड रहेगा, ठीक है। अब मैं बताने जा रहा हूँ काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट।
क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट? सिंटैक्स। बीन को डिक्लेयर करने का सिंटैक्स टू मार्क्स में भी आ सकता है, सेवन मार्क्स में आएगा तो भी इंपॉर्टेंट है। एक बार आप इसका सिंटैक्स पढ़ लीजिए, ठीक। तो इसका सिंटैक्स किस तरीके से, बीन नेम, बीन नेम हमने क्या रखा, स्टूडेंट रख लिया, क्लास, क्लास नेम हमारा स्टूडेंट है, स्कोप हम कौन सा यूज कर रहे हैं, सिंगलेटन यूज कर रहे हैं तो वो लिखो, प्रोटोटाइप यूज कर रहे हैं वो लिखो, रिक्वेस्ट यूज कर रहे हैं, सेशन यूज कर रहे हैं, ग्लोबल सेशन यूज कर रहे हैं तो वो आपको लिखना है यहाँ पे। बाकी इसका सिंटैक्स सेम रहेगा। मोस्ट इंपोर्टेंट है बीन के टॉपिक में बीन का सिंटैक्स, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने डिटेल में बताया भी है, ये चार हैं, इनको आप पढ़ सकते हो। अगर आपको डिटेल में चीजें नहीं समझ में आ रही, यहाँ पे मैंने समझाया नहीं समझ में आई, तो इस टेबल को आप एज इट इज लर्न कर लीजिए। टू मार्क्स में आएगा, कुछ भी पूछ सकता है, या हो सकता है रिक्वेस्ट पूछ ले टू मार्क्स में, तो वहां पे ये टेबल आपकी बहुत काम आएगी, ठीक है। अब मूव करते हैं एप्लीकेशन स्कोप और वेब सॉकेट स्कोप। तो ये भी काफी इजी है, स्कोप है अलग से। एप्लीकेशन स्कोप इसमें क्या होता है, container creates one instance per web application run time, almost similar to the singleton scope which with only two difference. Application scope क्या है, सिमिलर होता है किसके, सिंगलेटन स्कोप के, बट इसमें दो डिफरेंस होता है। पहला, the application scope bean in singleton per servlet context, where singleton scope bean is singleton per application context, ठीक है। तो एप्लीकेशन होता है वो सर्वलेट के कंटेक्स्ट में सिंगल होता है और सिंगलेटन होता है वो एप्लीकेशन के कंटेक्स्ट में, ठीक है। तो आपको चीजें नहीं समझ में आ रही तो प्लीज इसको कॉम्प्लिकेटेड ना करो, बस ये वाली जो टेबल है इसको एज इट इज लर्न कर लो, ठीक है। दूसरा डिफरेंस क्या है, the application scope bean is visible as servlet context attribute, ठीक है। अब बात करते हैं अपने वेब सॉकेट स्कोप की। तो वेब सॉकेट स्कोप क्या है, ये भी ग्लोबल सेशन की तरह होता है। इसमें टू वे कम्युनिकेशन होता है, किसका, क्लाइंट का और रिमोट होस्ट का। रिमोट होस्ट एक तरह से क्लाइंट सर्वर मॉड्यूल जो हमने यूनिट के स्टार्टिंग में पढ़ा था उसी के ऊपर काम करता है। ये एक single TCP transfer control protocol connections पे काम करता है, जिससे दोनों तरफ से ट्रैफिक आता है। This is specially use for the multiple user application. ये तब यूज होता है जब हमें कोई रिक्वेस्ट चाहिए होती है वेब के ऊपर और एक नहीं एक से ज्यादा यूजर उस रिक्वेस्ट को रिक्वेस्ट करते हैं, तब हमें वेब सॉकेट स्कोप की यूज होता है, ठीक है। एंड एक बात please note that that web socket scope beans are typically singleton and live longer than any individual web socket session. और ये भी बेसिकली सिंगलेटन के ऊपर ही बेस्ड होते हैं। तो ये अगर आप सिंगलेटन स्कोप डिटेल में पूछ ले टू मार्क्स में या सेवन मार्क्स में, तब आपको ये दोनों पॉइंट लिखने हैं, किसके, एप्लीकेशन स्कोप्स के और वेब सॉकेट स्कोप, स्कोप के। तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना।
राइट। तो इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक करें। आगे के टॉपिक जो वो हम अपने आने वाले लेक्चर्स में कवर करेंगे डिटेल में। बाकी के लिए कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना।